नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas, चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। महाभारत सोलहवें दिन का युद्ध पूर्ण हुआ। व्यक्ति के पास से आपकी जितनी संवेदनाएँ अधिक जुड़ी होंगी, अपेक्षाएँ भी उतनी ज्यादा होंगी। कर्ण और दुर्योधन के बीच मित्रता का ये जो संबंध है वो उनकी आशाओं को भी अधिक बांधता है। पितामह भीष्म या गुरु द्रोणाचार्य के पास जब दुर्योधन पहुँचता था तो उसको उनसे कुछ कहना पड़ता था, लेकिन आज सोलहवें दिन का युद्ध जब पूर्ण हुआ और रात्रि को कर्ण के पास दुर्योधन पहुँचा है, तो उनको स्वयं ऐसा महसूस हो रहा है कि मुझे सेनापति बनाने के बाद जो दुर्योधन मुझसे चाहता था संभवतः वो मैं नहीं कर पाया, और इसलिए वो तुरंत दुर्योधन से कहता है, अद्य राजन समेष्यामि पांडवेन यशस्विना। आज जो कुछ हुआ वो अपनी जगह है, लेकिन प्रातःकाल जो युद्ध होगा, निहनिष्यामि तम वीरम सवामाम निहनिष्यसि। या तो आज के, यानी ये सत्रहवें दिन के युद्ध की बात चल रही है कि या तो आज अर्जुन मुझे मारेंगे या मैं उस अर्जुन का संहार करूँगा। बहुत्वान मम कार्याणाम तथा पार्थस्य भारत। आज पूरा दिन निकल गया, हमारे और अर्जुन के बीच में जो मुठभेड़ होनी चाहिए थी, जो सामना होना चाहिए था, वो हुआ ही नहीं। लेकिन कल मैं सब कुछ भूल करके एक ही मेरा लक्ष्य होगा कि जैसे भी हो अर्जुन को मैं मारूँगा और नहीं तो अर्जुन मुझे मारेगा। इसके अतिरिक्त मैं रणभूमि से वापस नहीं आऊँगा। अनिहत्य रणे पार्थम, मैं अर्जुन को रणभूमि में मारे बिना नाहम एष्यामि भारत, मैं वापस नहीं आऊँगा। इस प्रकार से कर्ण ने यहाँ पे आज दुर्योधन के समक्ष प्रतिज्ञा कर ली कि कल बिना अर्जुन को मारे मैं रणभूमि से वापस नहीं आऊँगा। लेकिन कर्ण जैसा जो योद्धा है ना, उसकी कुछ अपनी विडंबनाएँ उसके साथ जुड़ी हुई हैं। उसके पास क्या है उसका उसको अभिमान है, लेकिन उसके पास क्या नहीं है उन चीज़ों को बता करके कहीं ना कहीं व्यक्ति अपने को पीछे छुपा सकता है। वो दुर्योधन से कह रहा है कि मेरे पास जो धनुष है, इस धनुष से कभी इंद्र ने बहुत सारे दैत्यों को पराजित किया था और स्वयं भगवान शिव के कहने से वो विजय नाम का धनुष इंद्र के द्वारा परशुराम को और परशुराम के पास से मुझे प्राप्त हुआ है। तो मेरे गुरु परशुराम से प्राप्त वो विजय नाम का दिव्य धनुष अर्जुन के गांडीव धनुष से श्रेष्ठ है। धनुर्घोरम रामदत्तम गांडीवात तद विशिष्यते। वो गांडीव से भी श्रेष्ठ है। जिस धनुष से 21 बार इस पृथ्वी को क्षत्रियों से विहीन बनाने का कार्य भार्गव नंदन परशुराम ने किया था, वही धनुष मेरे पास है। धनुष की तो कोई चिंता नहीं है। जातस्य धनुषो दिव्या। लेकिन अर्जुन के धनुष की जो प्रत्यंचा है, वो दिव्य है। इसके अलावा अर्जुन के पास जो अक्षय तरकस हैं, कि जिनमें कभी बाण ही खत्म नहीं होते हैं, वो उनके पास विशिष्ट हैं। और सबसे विशेष बात जो है, सारथी तस्य गोविंदो मम तादृंग विद्यते। उनके पास जो श्री कृष्ण सारथी के रूप में है, ऐसा कोई सारथी मेरे पास विद्यमान नहीं है। आगे, धनुष तो मेरे पास है, शक्ति मुझमें उनसे अधिक है, मेरा कौशल्य भी अर्जुन से अधिक है, मैं हर चीज़ में अर्जुन से श्रेष्ठ हूँ। कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो अर्जुन की मुझसे श्रेष्ठ हैं, उसका वर्णन करते हुए कर्ण कहता है, रश्मि ग्राह्यश्च दासार्हा। एक तो उनके सारथी श्री कृष्ण, सर्वलोक नमस्कृता, सारा संसार जिनको नमन करता है, ऐसे महान सारथी उनको मिले हुए हैं। उनका रथ भी दिव्य है, जिसको ना तोड़ा जा सकता, ना जलाया जा सकता, ना भग्न किया जा सकता है। तो अग्नि के द्वारा प्रदत्त अर्जुन का दिव्य रथ भी सबसे श्रेष्ठ है, जो मेरे पास नहीं है। अच्छेद्य सर्वतो वीर वाजिनस्य मनोजवा। सबसे बड़ी बात है कि उनके जो घोड़े हैं उनको मारा नहीं जा सकता है, वो अक्षत हैं, उनके ऊपर कभी भी किसी भी प्रकार के अस्त्रों की असर नहीं होती है। और उनका जो ध्वज, कपिध्वज है, जिसपे स्वयं वानर राज विद्यमान रहते हैं, वह ध्वज भी दिव्य है। जहाँ तक रथ का प्रश्न है, आप मेरे पीछे बहुत सारे रथ रख सकते हैं। जब मैं रणभूमि में जाऊँगा, अगर एक रथ मेरा टूट जाता है तो दूसरा रथ मेरे लिए तैयार होना चाहिए।
उन सभी रथों में बहुत सारे बाण भरे हों, नाराज़ भरे हों, जो अक्षय तर्कस से अर्जुन काम करते हैं, उसका भी समाधान किया जा सकता है। अगर एक रथ के घोड़े मर जाएँ, रथ टूट जाए तो दूसरा रथ घोड़ों के साथ तैयार होना चाहिए, तो इसका समाधान है। अक्षय तर्कस में जैसे बाण होते हैं, मेरे पास बाणों से भरे हुए रथ हों, अगर एक रथ के बाण खत्म हो जाए तो दूसरे रथ पे हम सवार हो सकते हैं। लेकिन जहाँ तक सारथी का प्रश्न है, वो कार्य सिर्फ़ शल्य ऐसे हैं, नास्ति मद्र राजस्य कश्चना समो, कि उनके समान दूसरा कोई सारथी कार्य नहीं कर सकता है। यानी जैसे कृष्ण अर्जुन के सारथी है ना, इस प्रकार से अगर मद्र देश के महाराज शल्य मेरे सारथी बन जाएँ तो मैं अर्जुन की हर तरीके से बराबरी नहीं, अर्जुन से श्रेष्ठ हो जाऊँगा। देखिए, सारथी का पराक्रमी होना बहुत ज़रूरी है। सारथी को दो बाण लगे और सारथी बेहोश हो जाए या टै हो जाए तो सारी बात ही खत्म हो जाती है। वैसे ही आप युद्ध हार जाते हैं। और सारथी अगर शक्तिशाली है, जितना कर्ण बर्दाश्त कर सकते हैं, उतनी ही बाणों की वर्षा अगर शल्य भी बर्दाश्त कर सकते हैं तो रथ हमेशा काबू में रहेगा। इसलिए उसका शक्तिशाली होना बहुत ज़रूरी है। तो कर्ण दुर्योधन से कहता है, शल्य समोनास्ति है ज्ञाने ही कश्चन। घोड़ों की जानकारी में, रथ चलाने में और घोड़ों को दुरुस्त रखने में, उनको तंदुरुस्त रखने में शल्य जैसा कोई नहीं है। अरे वो कृष्ण से भी इस मामले में श्रेष्ठ हैं तो अगर वो मेरे सारथी बन जाएँ तो कल मैं हर तरीके से अर्जुन से श्रेष्ठ हो जाऊँगा। देखिए मेरी भुजाएँ देखिए देखिए मेरा शारीरिक सौष्ठव देखिए देखिए मेरे पास दिव्य धनुष है, सारी चीज़ें हो गई, लेकिन एक सारथी मुझे चाहिए। और सारथी के रूप में अगर शल्य इस कार्य को स्वीकार कर ले। दुर्योधन कहता है, एवं में तत्करिष्यामि। अरे मित्र, तुम कह रहे तो तुम्हारे लिए हो जाएगा। अरे मेरा मित्र मुझसे कहे और वो भी मुझे विजय दिलाने के लिए कहे तो फिर तो ये कार्य हो जाएगा। इतना कह के दुर्योधन जो है, शल्य के पास पहुँच जाते हैं और शल्य के सामने जाके वही प्रस्ताव कि आप कर्ण का सारथी बनना स्वीकार कर लें, क्योंकि जो कुछ अर्जुन के पास है, उसमें हर तरीके से कर्ण श्रेष्ठ है, लेकिन कृष्ण जैसा सारथी उनके पास नहीं। तो अगर आप राधे का सारथी बनना स्वीकार कर लें तो कल का युद्ध हम जीत सकते हैं। कर्ण अर्जुन को अवश्य मार देगा। यथाचा सर्वाथु आपत्सु वार्ष्णेय पाति पांडवम। जैसे सब प्रकार की विपत्तियों में श्री कृष्ण अर्जुन की रक्षा कर लेते हैं, ऐसे ही हे मद्र नरेश, आप कर्ण की रक्षा कीजिए।
जैसे स्वयं ब्रह्मा शिव के सारथी बने थे त्रिपुर दहन के समय, उस प्रकार से आप इस सारथी के पद को स्वीकार कीजिए। क्योंकि कृष्ण जितने श्रेष्ठ हैं, आप कृष्ण से हर तरीके से श्रेष्ठ हैं। आज जब कर्ण अर्जुन के साथ युद्ध करना चाह रहा है, उस समय अगर आप कर्ण के सारथी बन जाएँ, आप उसके गोप्ता रक्षक बन जाएँ, तो फिर आप समझ लीजिए। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, पहले अर्जुन इस प्रकार से युद्ध नहीं किया करता था। पहले अर्जुन ने ऐसे पराक्रम नहीं किए हैं, लेकिन जब से कृष्ण उनके सारथी बने हैं, तब से इस युद्ध में उन्होंने हमारी सेना का जिस प्रकार से संहार किया है, ऐसा पराक्रम पहले उनका नहीं देखा जाता था। यह स्पष्ट है कि अगर सारथी उत्तम हो तो योद्धा का कार्य जो है वो सरल हो जाता है। इसलिए आप मेरे इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लें। भैया, बड़ी शल्य की प्रशंसा की, सब कुछ किया, लेकिन जो कार्य शल्य को सौंपा है, शल्य कहते हैं अवमन्य से गांधारी ध्रुवम चा परिशंक से। आपको मालूम पड़ता है महाराज दुर्योधन आप क्या कर रहे हैं? हे गांधारी नंदन, आप मेरा अपमान कर रहे हैं। आप मुझसे सारथी, और वो भी किसका? सूत पुत्र का सारथी बनने के लिए कह रहे हैं। अरे मैं हर तरीके से कर्ण से श्रेष्ठ हूँ। आपको लगता है कि कर्ण बहुत बड़ा योद्धा है, तो कल कर्ण के हिस्से में दे दीजिए कि इतने योद्धाओं को परास्त करना या मारना कर्ण का कार्य है, और उससे अधिक भाग मुझे दे दीजिए, मैं आपको करके बताऊँगा कि किस प्रकार से युद्ध किया जाता है और किस प्रकार से सेना को पराजित किया जाता है। अब मानो में न कर्तव्य कथन। इस प्रकार से मेरा अपमान करने की हिम्मत मत करना। अरे देखो मेरी ये भुजाएँ, देखो इनकी ये शक्ति, मेरा धनुष। और फिर शल्य अपने पराक्रम का वर्णन करना शुरू करते हैं कि देखो मेरे पास क्या क्या, कैसा कैसा, कितने सुंदर घोड़े वाला रथ है, कैसे सारी अपनी दिव्यताओं का वर्णन करते हैं मामा शल्य। और फिर कहते हैं ब्रह्म क्षत्र से विहिता सूता वही परिचारका। ये संसार का नियम है कि जो सूत होता है वो ब्राह्मण और क्षत्रिय का सेवक बनता है। अरे ऐसा कभी नहीं हुआ है कि कोई क्षत्रिय किसी सूत का सेवक बना हो। और मैं अहम मूर्धाभिषिक्तो ही राजर्षि कुलजोपा, जिनका सिर से अभिषेक किया जाता है, मैं इस प्रकार के राजर्षियों के कुल में मेरा जन्म हुआ है और कैसा मेरा दिव्य अपने सौंदर्य की भी बात करते हैं, अपने राजसी ठाट बाट की बात करते हैं, अपनी वीरता की बात करते हैं। और फिर कहते हैं, ऐसा मैं सूत पुत्र का इस संग्राम भूमि में सारथी बनूं, तुम ये चाह रहे हो? अरे गांधारी नंदन, अवमान अहम प्राप्य न योत्स्यामी कथंचन। इस प्रकार से मेरा अपमान करोगे ना तो फिर मैं तुम्हारे लिए युद्ध करने के लिए बंधा नहीं हूँ। आपृच्छे त्वाद्य गांधारे गमस्यामि गृह भाई बस आप मुझे अनुमति दो, मैं अभी ही अपने मद्र देश वापस जा रहा हूँ, अब मुझे युद्ध नहीं करना है। और इतना कह करके शल्य जो हैं, अपने स्थान से उठ के खड़े हो जाते हैं सिंहासन पे से। दुर्योधन जल्दी से दौड़ करके उनका हाथ पकड़ते हैं, उनको रोकते हैं और उनसे कहते हैं कि नहीं नहीं मामा, आप जो कुछ कह रहे हैं वो सब कुछ सत्य है। आप जैसा पराक्रमी दूसरा कोई योद्धा नहीं है, आप जैसा श्रेष्ठ दूसरा कोई व्यक्ति नहीं है, आप जैसा श्रेष्ठ दूसरा कोई राजा नहीं है। आपने जितनी बातें कही हैं उनमें से एक भी बात मिथ्या नहीं है। लेकिन मेरी स्थिति को आप समझिए, मेरी मजबूरी को आप समझिए। मैं यहाँ कहीं भी आपका अपमान नहीं करना चाह रहा हूँ, आपका अपमान करने का मेरा कोई इरादा नहीं है। कर्ण आपसे श्रेष्ठ है, यह भी मैं नहीं कह रहा हूँ कि कर्ण आपसे श्रेष्ठ है इसलिए आप उसके सारथी बन जाइए। कर्ण अर्जुन से श्रेष्ठ है, और जैसे कर्ण अर्जुन से श्रेष्ठ है ऐसे ही आप वासुदेव श्री कृष्ण से श्रेष्ठ हैं। कर्णो ही अभ्यधिका पार्थात अस्त्रैरेव, शस्त्रास्त्र में कर्ण जो है वो अर्जुन से श्रेष्ठ है। भवान अभ्यधिका कृष्णाद अश्वज्ञाने बले तथा, इसी प्रकार से आप श्री कृष्ण से अश्व ज्ञान में और शक्ति में बल में श्री कृष्ण से आप श्रेष्ठ हैं। जैसे आप घोड़ों के बारे में जानते हैं ऐसे तो श्री कृष्ण भी घोड़ों के बारे में नहीं जानते। मैं आपको श्री कृष्ण से द्विगुणम त्वाम तथा वेत्सी मद्र राजेश्वर, हे मद्र राजेश्वर, मैं आपको श्री कृष्ण से दो गुना श्रेष्ठ मानता हूँ। ये कार्य इसलिए आपको नहीं सौंप रहा हूँ कि मैं आपको कर्ण से हीन मानता हूँ या किसी तरीके से मैं आपका अपमान करना चाहता हूँ। देखिए, प्रशंसा तो कहते हैं कि खुशामद तो खुदा को भी प्यारी है। हम अपने भगवानों के लिए क्या करते हैं? जो आरतियाँ होती हैं, जो स्तोत्र होते हैं, उनमें स्तुति स्तुति प्रशंसा ही तो है। जैसे ही यहाँ दुर्योधन ने शल्य की प्रशंसा प्रारंभ की, वैसे ही शल्य जो है बस पिघल गए। यही तो हम भगवान के पास से चाहते हैं।
ओम जय जगदीश हरे, स्वामी जय जगदीश हरे, भक्त जनों के संकट क्षण में दूर करे। तो आप तो भाई भक्तों के संकट क्षण में दूर कर देते हो। इस प्रकार से हम भगवान से क्या करते हैं? स्तुति करते हैं, प्रार्थना करते हैं और फिर उसमें अपनी निंदा करते हैं। मैं मूरख खल कामी। अरे भाई किसी और ने अगर हमसे ऐसे कह दिया हो ना कि तुम मूर्ख हो, खल हो, कामी हो, तो उसको सिर फोड़ दें उसका। लेकिन अपने आप स्वयं कहते कि मैं मूर्ख खल कामी, कृपा करो भरता। तो ये ये एक हमारे यहाँ मान्यता है कि ईश्वर की भी जब आप स्तुति करते तो वो भी प्रसन्न हो जाता है। भैया आपकी भी कोई प्रशंसा करे तो आपको भी अच्छा लगता है, अगर कोई आपकी निंदा करे तो आपको बुरा लगता है। यहाँ जैसे ही दुर्योधन ने शल्य की प्रशंसा की, शल्य प्रसन्न हो जाता और कहता है, विशिष्टम देवकी पुत्रात्र प्रीतिमानस्म हम त्वयि। तुमने मुझे देवकी पुत्र से श्रेष्ठ कहा है, इसलिए मैं तुम्हारे ऊपर प्रसन्न हो गया। चलो बोलो, क्या करना है, तुम जो कहोगे आज वो तुम्हारे लिए करूंगा। भैया करना क्या है, आप कर्ण की सारथी बन जाइए। समयश्च ही में वीर कश्चिद वैकर्तनम हते। इतना याद रखिए, मेरी एक शर्त होगी कि मैं जो भी कर्ण से कहूंगा, कर्ण को उसको सुनना होगा। कर्ण उसके लिए या तुम उसके लिए मुझे किसी प्रकार से दोषी नहीं ठहराओगे। इतना कह करके मामा शल्य ने दुर्योधन की बात का स्वीकार तो कर लिया, लेकिन फिर दुर्योधन, क्योंकि जब कोई व्यक्ति किसी बात को कहता है तो अपनी बात को और अधिक सफाई देने की कोशिश करता है। तो अगले अध्याय में त्रिपुर वृत्तांत यहां पे आता है कि किस प्रकार से त्रिपुरासुर ने वरदान प्राप्त किया और जब उसको मारने के लिए शिव उस एक दिव्य रथ पे सवार हुए तो उस दिव्य रथ का सारथी पद ब्रह्मा जी को सौंपा गया या उनको सारथी बनना पड़ा। तो सारथी बनने में कहीं भी हीनता नहीं होती है, इस बात को समझाने के लिए यहां त्रिपुरासुर का वृत्तांत आया है। तो अगले वीडियो में हम त्रिपुरासुर की ये कथा सुनेंगे। मैं हूं डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti। यही महाभारत का वैशिष्ट्य है। यहां एक कथा के अंदर दूसरी कथा इस प्रकार से गुथी हुई है कि फिर आप बिल्कुल भी किसी कथा प्रसंग को छोड़ के आगे निकल जाएं, ये आनंददायक नहीं होता है। तो आनंद लीजिए, अच्छा लगे तो मित्रों के साथ शेयर कीजिए।